मतदान के एक दिन बाद भी बंगाल में पंचायत चुनाव से जुड़ी हिंसा जारी रही। उत्तर दिनाजपुर में गाड़ियों को आग लगा दी गई, बसों में तोड़फोड़ हुई। रविवार को भी यहां चुनाव के दौरान हिंसा में तीन लोगों की मौत हुई। मुर्शिदाबाद में रविवार को एक निर्दलीय उम्मीदवार के समर्थकों पर हमला हुआ। हजरतपुर जिले के कदमा इलाके में भी पंचायत चुनाव के बाद हिंसा हुई। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष सुकांत मजूमदार यहां मौके पर पहुंचे। बंगाल में चुनाव के दौरान हिंसा असामान्य नहीं है। शुक्रवार और शनिवार को इस हिंसा में 14 लोगों की मौत हुई। गंभीर रूप से घायल कई लोग अब भी अस्पताल में भर्ती हैं। कूच बिहार, उत्तर दिनाजपुर, मालदा और मुर्शिदाबाद जिले हिंसा से सबसे ज्यादा प्रभावित रहे। आरोप है कि मुर्शिदाबाद के लालगोला में सीपीएम के एक समर्थक ने जब बूथ पर कब्जे का विरोध किया तो उसकी हत्या कर दी गई। रोशन अली को लाठियों से पीटा गया और उसकी अस्पताल में मौत हो गई। उसके रिश्तेदारों का कहना है कि कांग्रेस और तृणमूल के कार्यकर्ताओं ने उससे पीटा।
টিএম ও ভোট দিতে গেছিল ওই সিপিএমের লোক।
वो वोट डालने गए थे। कांग्रेस और टीएमसी के कार्यकर्ताओं ने पुलिस के सामने उन्हें पीटा, उन्हें लाठियों से मारा। वो गिर गए, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया।
उत्तर दिनाजपुर में भी देसी बमों से हमले और मार पिटाई में कुछ लोगों की जान चली गई।
मैं पास ही खड़ा था, तभी मैंने देखा कि एक बम उनके सिर पर लगा। उनकी मौके पर ही मौत हो गई। मैं ये नहीं देख पाया कि बम कहाँ से फेंका गया।
इस आदमी का आरोप है कि उसके पिता जो गोलपोखर में तृणमूल कांग्रेस के उम्मीदवार थे, उनकी भी हत्या कर दी गई जब वो एक लड़ाई में बीच बचाव के लिए पहुंचे।
दो लोग लड़ रहे थे। मेरे पिता बीच बचाव करने गए, उन्हें बूथ के बाहर मारा गया। वो तृणमूल कांग्रेस से थे। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने उन्हें मारा।
कांग्रेस कार्यकर्ता लियाकत शेख पर भी देसी बम से हमला किया गया। वो बुरी तरह घायल हो गए। उन्हें अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी रविवार को उसके परिवार से मिले और तृणमूल कांग्रेस पर हत्या का आरोप लगाया।
चुनाव के बाद भी हिंसा जारी है क्योंकि दीदी को मुर्शिदाबाद से डर लग रहा है। उन्हें लगता है कि मुर्शिदाबाद उनकी पकड़ से बाहर जा रहा है, इसलिए उन्होंने लोगों को बहकाने या लुभाने की कोशिश की। जब सब कोशिश नाकाम हो गई तो आखिरी हथियार बम और आतंक थे। ऊपर से पुलिस और तृणमूल कार्यकर्ताओं ने मिलकर हमले किए।
यह पूरी तरीके से योजनाबद्ध तरीके से करवाया गया है ताकि हिंसा और आतंक का माहौल हो। ये पश्चिम बंगाल के पुराने इतिहास को दोहराने की कोशिश है। 2003 और 2008 के पंचायत चुनाव में जो हिंसा हुई थी, लोगों का भी दिमाग बदलने की कोशिश की जा रही है। क्या बंगाल के लोग ये स्वीकार करेंगे?
এই যে একটা পরিকল্পিতভাবে একটা
हिंसा और आतंकवाद का ये माहौल पहले से बनाया गया। वो 2003 और 2008 की बुरी यादों को वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन क्या बंगाल के लोग इसे स्वीकार करेंगे? चार दल साथ आ गए हैं और राज्यपाल उनके अभिभावक बन गए हैं। जिस तरह से इस हिंसा को भड़काने की कोशिश की गई है, वैसा कभी नहीं हुआ, वैसा कोई सोच नहीं सकता।
হিসেবে অভিভাবক হিসেবে।
पंचायत चुनाव में हिंसा का मामला इस हफ्ते कलकत्ता हाई कोर्ट में आने की संभावना है। केंद्रीय सुरक्षा बलों की तैनाती और कोर्ट के आदेशों के बावजूद राज्य में पंचायत चुनाव में जिस पैमाने पर हिंसा हुई, उससे ये साबित होता है कि बंगाल चुनावी हिंसा से अब भी दूर नहीं हो पाया है। कोलकाता से सौरभ गुप्ता की रिपोर्ट, NDTV India.